आईए आज हम इस वीडियो में कच्छा 9 गणित 3 मार्सिक परिक्षा 2023-24 के पेपर को हल करते हैं देखिए यहाँ पर पूर्णा अपकी बार 75 हैं समय 3 गंठे हैं पेपर आप देख पा रहे होंगे तो आपका पहला कोस्चन है सही विकल्प चुनकर लिखिए देखिए यहाँ पर पहला भाग है 739 की घाद एक बटा तीन का मान है तो देखिए इसको सोल्व कर लेते हैं अपन रप में यहाँ पर 739 को जब आप 9 से डिवाइट करोगे ना तो 9 अठी बहुत तर 9 एकम नो है ना पर 9 नो से देंगे ही नमे、 182 फिर नो से नो एकमनो है तो देखिए 9 की घाद कीतनी है यहाँ पर 9 कितनी बार है तीन बार है ना यहनिकि 9 की पावर 3 है और यहाँ पर 739 की पावर है 1 अपन 3 तो इसको उपन लिख सकते हैं इसी को अपन ने तोड़ा है अब यहाँ पर 9 की गात अपन क्या लिख सकते हैं तीन लिख सकते क्योंकि 93 और यहां पर बन अपन थी तो गहतांक के नियम से गातों का घुरा हो जाएगा हना तो ये three से three cancel हो जाएगा तो यहां पर Dav Ja da 9 की पा वर 1 यान की 9 correct answer है तो आपका बी वाला बिल्कुल सही रहेगा इसमें फिर दूसरा है निम्न में से एक स्च में इस्तित एक बिंदू हैं देखिए एक स्च में स्तित हैं तो तो उसका y निर्दे संख्या होगा जीरो होगा तो देखिए x निर्दे संख्या होगा लेकिन y निर्दे संख्या होगा जीरो इसलिए b वाला इसमें सही है फिर थर्ड वाला है आपका एक परिमे तथा एक अपरिमे संख्या का योगफल या अंतर एक संख्या होगी तो देख वाला साही अपरी में संक्या फिर एक घनाव में कितने फलक होते हैं देखिए यहाँ पर गनाब बोला है रहना तो आप छे लगाई एक ना छे आयताकार फलक होते हैं फिर यहां पर चार बटे 5 का मा 1 बटे 5 का योग हुगा तो देखिए बहुत ही आसाने बिन्नों का योग देखिए यहां पर हर समान है तो अपने यहां पर एक बार लेंगे तो पांच आएगा उपर वाले से किसे एड हो जाएगा तो पांच बटे पांच यानिकी पांच एकम पांच तो एक इसका करेक्ट अंसर रहेगा ना फिर यहां पर आप देख पा रहे हैं छटे में 28 गुणित 20 अब 28 और 21 का मिल्टिप्लाइ कर लिजी आप तो देख आठ पांच अब यहां पर एसी संक्या लिखिए कि इधर भी इकवल आना चाहिए यहीं संक्या इधर गुणा करने पर आना चाहिए तो देखिए जब आप 16 से गुणा करोगे तो बैयां ली से हैं तर तो ज्यादा हो जाएगा 21 से तो और 28 से और ज्यादा 14 से करेक्ट हो ज तो आठ आठ पांच देखिए हारा है करेक्ट इसलिए यहां पर आप 14 लिख सकते हैं या फिर डी वाला करेक्ट है ठीक है आगए बढ़ते हैं अब देखिए दूसरा कुश्चन है रिक्तिस्तानों की पूर्ति कीजिए यहां पर पहला बाग है सुन्य भौपत की घाद तो परी में संग्या है फिर एक की पावर जीरो का मान हमेशा ध्यान रखेगा एक होता है किसी की पावर यदि जीरो हो तो उसका मान एक होता है यह आप याद रखेगा फिर बहुपत पी एक्स बराबर दो एक्स प्लस पांच का सुन्यक है तो सुन्यक निकालना यानिकी पी ए चुरो रख दीजिए टू एक्स प्लस फाइव टू जीरो तो यह 5 को इदर लेंगे अपन तो टू एक्स एक्वल टू माइनस फाइब इदर प्लास है उदर जाके माइनस हो जाएगा तो टू एक्स यहाँ पर 2 को अपन अपन में लेंगे डिवाइट करें तो यह आ तो यहां पर आप याद रखेगा बहुपत पी एक्स बराबर दो एक्स प्लस पांच का सुन्यक आ जाएगा आपका माइनस पांच बटे दो है ना ये जो गुणे में रेती संक्या ये भाग में चली जाती है फिर यहां पर इसको सॉल्व करना है तो देखे ये माइनस और ये माइनस और ये माइनस देखिए यहाँ पर minus 3 है यह minus और यह minus plus 1 हो गया न और plus 4 और minus 2 equal to अब देखिए 3 में से अपन plus 1 कम करेंगे तो यहाँ पर बचेगा आपका minus 2 plus 4 minus 2 equal to तो देखिए यहाँ पर यह 2 और यह 2 दोनों ही minus हैं इसलिए minus minus जुड़ता है तो minus के 4 हो गए और plus के 4 तो देखिए minus 4 plus 4 क्या आजाएगा 0 तो इसका अंसर आजाएगा आपका 0 दियान रखेगा क्योंकि यह पुरुणांक वाले सवाल है बहुत ही सावधानी से कीजेगा आप यह minus minus plus हो जाएगा तो 3 में से आप 1 minus करोगे तो यह minus 2 आएगा और यह भी minus 2 तो जुड़ेगा तो यह minus 4 हो जाएगा और यह plus 4 इसलिए 0 फिर बहुत यहाँ पर आपसे पुछाए एक से स्क्यूर का गुणांक तो एक से स्क्यूर में जाना इसके गुणे में क्या संख्या है 3 तो यहाँ पर इ तो देखिए तो देखिए यहाँ पर 1 minus 1 plus है तो आपको पता 1 minus 1 plus हमेशा घठेगा और चिन्न जो है वो चिन्नों के नियम से बड़ी संक्या काने वाला है तो यहाँ पर देखिए 10 हो जाएंगे इदर से अपनों दालेंगे 10 में से 5 गए तो 5 यहाँ तीन में से 2 गए तो एक और यहाँ पर 0 काई का बचेगा minus का फिर इन दोनों को गठाने पर अपने को यह प्राप्त हुआ फिर क्या बच रहा है minus 0.85 अब दोनों ही minus क्या हो गए तो आपको पता है सुनिया से लाए एक है ना तो यह दसमलों अपने इस्तान पर तो माइनस का 1.00 जहां पर है या किवल माइनस वन है तो इसका यह अंसर सही हो जाएगा एप वाला है ना जिन्नोंने भी एप वाला किया उनका करेक्ट है फिर यहां से आप डिवाइट कर लिजी 216 में 6 से 216 वागे 6 तो देखिए 6 तिया 18 ना फिर यहां पर 11 में से 8 गए तो 3 है यह 0 हो गया फिर 6 6 6 36 तो अब आप देख लीजी यहां पर माइनस में था इसलिए माइनस के 36 कहां पर है यह ए में तो इसका यह वाला सही है ठीके फिर यहां पर इन दोनों का मिल्टिप्लाइ करके आप देखेंगे 3.7 में 2 से करेंगे तो दुगना हो जाता है ना तो 7 अंसर आएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यह 7 यहां पर E में है फिर इन दोनों का पहले 5 का मिल्टिप्लाइ होगा अंदर देखिए इसको सो 5.4 तो अब देखिए यहां पर कोई चिन्न नहीं दे रखा यहने कि मल्टिप्लाइए है तो पहले अपन चिन्नों के नियम से इसका मल्टिप्लाइए करेंगे फिर गठाना करेंगे ना तो देखिए यहां पर माइनस पांचों बीस की सुन्य हसिलाय दो पचम के 25 वर दो 27 तो यह भी माइनस यह भी माइनस इसलिए यहां पर सिंबोल प्लस आ जाएगा दियान रखेगा तो यह दोनों जूड़ जाएंगे अब तो 36.5 में 27.0 आप गिनोंगे तो यह आ जाएगा 5.13 की तीन हसिलाय एक न 3.5 कहां पर हैं डी में ना तो इसके सामने वाला ही देखिए सही दे रखा इन्होंने बिल्कुल यहां पर करेक्ट हो जाएगा फिर 4.5 इसको डिवाइट करके देख लीजिए आप ना तो 5 और 4 तो 4 एक कम 4 है ना फिर एक बचेगा तो दसमलों लगाएंगे 0 बढ़ाएंगे 4 दु हो जाएगा ठीक है तो 1.25 यह सी वाले में सही है तो 1.25 यहां लगा दीजिए आप फिर लास्ट जो बचा उसको तो आप मिला ही लोग है ना तो यह यहां से लगाकर बी वाले को मिला लेना के लिए अब आगे बढ़ते हैं अपन प्रस्ने करमांग चार यहां पर दे रखा है एक वाक्या शब्द में उत्तर लिकिता तो देखिये पहλα है रेखिग बहुत में कितने सुन्यक होते हैं अब लेखिक कार्थ होता है घाती तो गात एक है तो सुन्यक भी उसके कितने होंगे एक होगे है तो एक सुन्यक होगा फिर साथ बटे आट का दसमलो प्रसार किस प्रकार का है तो आप डिवाइट करके देख लिजिए तो देखें यहाँ पर अपन डिवाइट करते हैं भाग नहीं जाए जिसकी सुन्या दसम्लों लगाओ जीरो बढ़ाओ ना तो साथी आठी चपपन है ना चपपन और आट आउटी चूंट साथ है ना आठ बार जाएगा यह तो यह हो जाएगा इधर दस फिर छे बचेगा ना फिर दसम्लों लगा रखी जीरो बढ़ा लो फि फिर आठी साथी चपपन कितना बचा चार बचा ना फिर दसम्लों लगा रखी इसलिए जीरो बढ़ा लेंगे अपन तो आटा पंजे चालीस तो देखें यहां पर पूरा डिवाइड हो गया तो दसम्लों प्रसार कैसा बोलेंगे अपन सांत हैं किस प्रकार का है तो दसम् इसने बहुपदी के लाएगा न सुन्य बहुपद अब भूपद ठीक है फिर यहां पर पूछा है पांच का इस्तानी मान देखिए पांच यहां पर एक अंक बाद तो एक जिरो लग जाएगे ना 50 का इस्तानी मान पचास है ना फिर मैं सेस्फल का मान क्या होगा तो बहु तो कितने बचेंगे नू में से चार कम करो आप तो पांच बचेंगे ना जीरो तो यहां पर सेस्फल क्या बच रहा है पांच बच रहा है ना तो सेस्फल का मान क्या होगा तो पांच होगा है ना फिर एक और दो के बीच एक परी में संख्या लिखिए तो एक और दो के बी उससे एक प्लस करना है न तो one plus one equal to two तो two से multiply और two से divide है न तो ये two by two आ गया फिर यहां पर two में भी इसे ही करना है two into two by two तो ये four by two तो इसके बीच में अपन लिखेंगे देखिए दो बटे दो और चार बटे दो के बीच में तीन बटे दो तो इसका अंसर तीन बटे दो सही रहेगा ठीक है एक परिमेशंक्या पुछी है या फिर एक सुत्र भी होता है ए प्लस बी बाई टू करके भी आप निकाल सकते हो ठीक है फिर आपका पांचवा कुस्चन है निम्न के लिए सत्य असत्य लिखे न तो देखिए यहाँ पर पूछा है एक रेखिक बहुपत की घात दो होती है तो असत्य रेखिक बहुपत है तो घात कितनी होगी एक होगी है न तो यहाँ पर आपको किवल असत्य लिखना है असत्य है फिर अग्ले में एक गंद में कुल wrinkles से तो यह सकते हैं यहां पर सक्ति लिखेगा अप फिर संकू एक गोला कार थोस आकरती होती हैं तो गोला कार थोस आकरती नहीं होती है कुछ इस प्रकार की आकरती संकू के होती यह यह इस प्रकार किया तो इसलिए अपने इसको असत्य खाएंगे फिर सड़क बनाने में प्रोज्ट रोलर का पईया एक बेलना काराकरती होती है तो यह बिल्कुल सकते हैं आपने भी देखा होगा फिर प्रत्य बहुत एक दीपद होता है अब यह तो असत्य क्योंकि नाम ही क सब्सक्राइब यह तो इस प्रकार से यह सब्सक्राइब आपके बाकी तो आप सबको सोलो करना असानी से आया होगा मैंने तीन अद्य आपको अच्छे से हल करवा दिये थे और साथी ब्रीज कोर्स भी पूरा हल करवा दिया था फिर भी मैं लिंक यहां पर आपके डिस्क्रिप्शन बोक्स में भी दे रहा हूं एंडिस्क्रिंट पर भी दे रहा हूं तो आप महां से इनको चेक कर सकते हैं यह आपके अध्याए दो का कुश्चन है यह आपका साथवा कुश्चन है अध्याए एक से सारे में ल करवाएं आपका नुवा कोश्चन भी हल करवाया हुआ है और फिर दस्वा कुश्चन आपके ब्रीच कोर्स से हैं इन सभी कुश्चन की कुश्चन के अंसर के लिए मैं डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक दे रहा हूं आप वहाँ पर जाकर हमारे ब्रीच कोर्स को चेक कर सकते हैं कि साथी अध्या एक से तीन तक की भी लिंक दे रहा हूं तो वहां जाकर भी आप चेक कर सकते हैं देखिए आपका सोला कुश्चन हरका परी में करेंड वेरिमोस्ट मैंने लगवाय हुआ है तो पेपर बहुत ही आसान था ऐसा करता हूं यह वीडियो आप सबको पसंद आया होगा आप सबका किमती समय देखर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद